दोस्तों, अगर आप इंतजार कर रहे हैं UP POLICE CONSTABLE भर्ती का, तो लीजिए यहां पर आपके लिए सबसे बड़ा और सबसे ताजा अपडेट आ चुका है। बिल्कुल प्रूफ के साथ में यहां पर UP POLICE CONSTABLE के 50 या फिर बावन हजार करीब पदों की भर्ती का जो ऑफिशियल नोटिस है वो यहां पर आज के इस वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं। आखिरकार UP POLICE CONSTABLE के ऑनलाइन आवेदन कब से प्रारंभ होंगे और इसके अलावा इसका एग्जाम किस तारीख को कराया जाएगा, बिल्कुल प्रूफ के साथ में विथ नोटिस हम आपको यहां पर दिखाने वाले हैं। लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि नोटिस आपको ऑफिशियल वेबसाइट या फिर और कहीं पर भी नहीं मिलने वाला है। तो अधिक जानकारी के लिए और विस्तार से इस चीज को समझने के लिए और ऑफिशियल जानकारी को देखने के लिए वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिए। जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। नमस्कार दोस्तों, मैं Ravi सिंह और आप देख रहे हैं talk with Ravi YouTube channel. चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। देखिए, UP POLICE CONSTABLE की 50 या फिर बावन हजार नहीं बल्कि यहां पर UP POLICE CONSTABLE के साठ हजार पदों को लेकर भर्ती होने को लेकर प्रोसेस जो है वो शुरू कर दिया गया है। आपको बिलीव नहीं हो रहा होगा, लेकिन दोस्तों यहां पर हम आपको अभी एक नोटिस दिखा पा रहे हैं और इस नोटिस में बिल्कुल क्लियरली सब कुछ मेंशन कर दिया गया है कि आपका यहां पर एग्जाम कब होगा, कितने पदों पर भर्ती कंप्लीट कराया जाएगा। उसके अकॉर्डिंग दोस्तों यहां पर आपको यह भी पता चल जाएगा कि आखिरकार UP POLICE CONSTABLE का जो ऑनलाइन आवेदन है वो कब से प्रारंभ हो पाएंगे। आपको दोस्तों सबसे पहले इस नोटिस में देखने के लिए मिल रहा होगा, जो नोटिस आपको है वो उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड की तरफ से दिया जा रहा है। अब दोस्तों यहां पर आकर सबसे पहले तो आप इसकी तारीख को देख सकते हैं। जो इसका तारीख है वो आप देख सकते हैं दिसंबर बीस दो हजार तेईस, यानी कि बीस दिसंबर दो हजार तेईस को यह नोटिस पब्लिश किया गया है। हालांकि नोटिस आपको किसी भी ऑफिशियल वेबसाइट वगैरह पर नहीं मिलेगा और हालांकि यह भी इसकी पुष्टि नहीं की जा सकती है कि यह नोटिस रियल है या फिर फेक है, लेकिन इस नोटिस को देखने के बाद रियल जैसा तो प्रतीत जरूर होता है। अब दोस्तों यहां पर क्या लिखा है इसको आप ध्यान से समझ लीजिएगा। सबसे पहले दोस्तों देख सकते हैं कि यह नोटिस जो है वो यहां पर प्रदर्शित किया गया है, जहां पर लिखा है कि महोदय अवगत कराना है कि उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड लखनऊ द्वारा शासन निर्देशों के कार्यक्रम में आरक्षी नागरिक पुलिस के लगभग, यहां पर आप सबसे पहले पदों की संख्या देख लीजिए, साठ हजार पदों पर भर्ती के लिए जो भर्ती का यहां पर देखिए एग्जाम है वो इस एग्जाम का यहां पर तारीख दिखाया जा रहा है ग्यारह दो दो हजार चौबीस, यानी कि ग्यारह फरवरी दो हजार चौबीस को यहां पर UP POLICE CONSTABLE समेत यहां पर लगभग साठ हजार पदों का जो एग्जाम होगा उसको लेकर यहां पर नोटिस दिया जा रहा है। तो यहां पर आप इस नोटिस को जरा विस्तार से समझ लीजिएगा। इस नोटिस में आपको पूरा पूरा देखने के लिए मिल रहा है कि जो आपके UP POLICE CONSTABLE के साठ हजार करीब पदों पर भर्ती होना है उसका यहां पर एग्जाम जो है वो ग्यारह फरवरी दो हजार चौबीस को लिखित परीक्षा कराया जाना प्रस्तावित है। उक्त परीक्षा में प्रदेश में लगभग पच्चीस लाख से अधिक परीक्षार्थियों का भाग लेना संभावित है। यानी कि इसमें यह भी बता दिया गया है कि जो कितने यहां पर अभ्यर्थी होंगे जो कि इस परीक्षा में शामिल हो सकते हैं। यानी कि इस नोटिस के माध्यम से यह भी बता दिया गया है कि प्रदेश भर में लगभग इस बार जो ऑनलाइन आवेदन है वो पच्चीस लाख से अधिक हो सकते हैं और इतने ही अभ्यर्थी एग्जाम में शामिल भी हो सकते हैं। इसके आगे देख सकते हैं कि यहां पर और भी जानकारी प्रोवाइड कराया गया है और ये सब कुछ बताया गया है कि जो यहां पर ग्यारह फरवरी दो हजार को परीक्षा होगी UP POLICE CONSTABLE समेत साठ हजार करीब पदों को भरने के लिए वो एक साथ ही एक ही पाली में संपन्न कराई जाएगी। अब हालांकि दोस्तों अगर आपको ये पूरा नोटिस देखना है तो आप हमारे व्हाट्सएप चैनल जो है बना हुआ है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां पर आकर जुड़ जाइए या फिर आप हमारा टेलीग्राम पर जुड़ जाइए, क्योंकि वहां पर हमने इस पूरे नोटिस को अपलोड कर दिया है। हालांकि दोस्तों इसको लेकर यह कहा नहीं जा सकता है कि यह नोटिस रियल है या फिर फेक है, क्योंकि यहां पर UP POLICE भर्ती बोर्ड इसकी पुष्टि नहीं करता है। अब दोस्तों यहां पर अगर यह नोटिस रियल कहा जाता है और रियल नोटिस है, अगर ऐसा होता है कि ग्यारह फरवरी के राउंड में इसका एग्जाम होगा तो डेफिनेटली दोस्तों दिसंबर के लास्ट महीने में या फिर जनवरी के प्रथम वीक में यहां पर यानी कि पहले सप्ताह में सात से आठ फरवरी जनवरी से पहले पहले जो इसका नोटिफिकेशन है वो यहां पर रिलीज करके इसके ऑनलाइन आवेदन शुरू होने की पूरी पूरी संभावना यहां पर व्यक्त की जा रही है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है? और डेफिनेटली दोस्तों देखिए जितना जानकारी मिला है, क्योंकि ऐसा नोटिस यहां पर देखने के लिए मिला है। और दोस्तों यह कहा जा रहा है कि जो ये नोटिस है वो अलीगढ़ के पास भेजा गया है जो वहां का है, और उसमें लगभग एक सौ तैंतीस से अधिक वहां के जो सेंटर्स हैं उनको भी नामित कर लिया गया है। अब उसको लेकर वहां का जो भर्ती बोर्ड है उसकी तरफ से जानकारी मांगा गया है कि कितने यहां पर जो सेंटर्स हैं उनको यहां पर वेरीफाइड किया जाता है। अब दोस्तों इसको लेकर पूरी जानकारी तो मैं आपको आने वाले वीडियोस में ही प्रोवाइड करा पाऊंगा। दोस्तों अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो जल्दी से वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि पुलिस भर्ती बोर्ड की सही सटीक जानकारी अब आपको इस यूट्यूब चैनल के माध्यम से, talk with Ravi YouTube channel के माध्यम से सबसे पहले सही सटीक मिलने वाली है। तो जुड़ जाइए हमारे साथ, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इसके अलावा दोस्तों आप हमारे जल्दी से टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप चैनल के साथ में जुड़ जाइए, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, ताकि ऐसे अपडेट आपको सबसे पहले वहां पर मिल सके। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नए अपडेट के साथ में नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद और जय हिंद।